अगर आज हमारे पुर्वज पाकिस्तान में प्रॉपर तरीके से अच्छे तरीके से मुस्लमानों को अगर पाकिसान में सिफ्ट करा दिये होते तो आज हमें ये नौबत नहीं देखने पड़ती दिल हिंसा को लेकर बोलते हैं देखे गिराज सिंग जैसे जितने भी लोग हैं सब वही हैं नफरत और घिरना फैलाते हैं सारे के सारे सब इनका कोई और काम नहीं है यही इनका धंदा बन गया है कि हिंदू मुस्लिम वाली नफरत फिलाओ बीजेपी के पास हिंदू मुस्लिम हिंदूस्तान पाकिस्तान के अलाबग कोई राजनिती नहीं है और जो मुसल्मानों को भी देश है तेरे बाप का देश है यह सारा सब कुछ यह जो है मतलब मुसल्मानों का देश नहीं है यह मुसल्मानों का भी देश है हिंदूओं का भी देश है जैनियों का भी देश है पार्सियों का भी है इसाईयों का भी है नास्तिकों का भी है न त्वारे के समय यहां रहना स्विकार किया वो इसी देश के मुल लिवासी हैं वो इसी देश के नागरिक हैं उस देश के नागरिक हैं और कोई उनसे उनकी नागरिक नहीं छिन सकता और ये उनके कर्म नहीं हैं हमारे पूर वजों के ये तुम्हारे को कर्म हैं जिसकी वज़ आते, समझदारी से काम लेते और ये नफरतग्रणा की राजनिती छोड़के देश को आगे तरकी के रास्ते पर ले जाने की बात करते तो देश वाक़ी में बहुत आगे बढ़ता देश में तरकी होती, बेरोजगारी खतम हो गये होते खतमने तो कम से कम बहुत कम होती लोगों को रोजगार होता उनके पास खाने, पहनने के लिए, रोटी के लिए कपड़े के लिए पैसा होता उनके पास आज किसी के पास कुछ नहीं है दो वक्त की रोटी नहीं मिलती 40 करोड़ लोगों को तीन लाख लोग भूख से मर जाते हैं, रोजगार इतनी बुरी सिति में, साड़े नौ करोड लोग रजिस्टर्ड बेरोजगार हैं, डिगरी वाले हैं, इस देश में आज की तारीक में, सो आप समझेए, मतब साड़े नौ करोड डिगरी वाले रजिस्टर्ड बेरोजगार हैं, और करीब बाइस लाख लोग जो हैं, जो कुछ ना कुछ काम जानते हैं, जिनको आप स्किल्ड वर करके तो, वो बेरोजगार हैं, इसके लाबर खेती हर मजदूर, खेती हीन मजदू मतब कितने बड़ी संख्या में बेरोजगारी है, ये नहीं होती, इतनी बड़ी संख्या में देश में किसान आत्मत्या करता है, पढ़ने वाले बच्चे आत्मत्या करते हैं, बेरोजगार लोग 12-13000 की साल के उसमें आत्मत्या कर रहा है, बेरोजगार, अब कितनी बुरी हालत है इसको संभालना था इसी के लिए तो कहके आये ते तूम बजा आ इसके के उनको वहाँ बेज देतें उनको ढहले ज्फूट इसा कुछ नहीं है अगर है भी तो इनकी वज़ेसे हैं इनकी कर्तुतों की वज़ेसे हैं हमारे देश उठाएगे गलत कदमों की वज़े से ये सारी की सारी सिती है वो सब कुछ इनका किया धरा है ये अपनी जो है जो अकर्मन निता है या अपना जो नकारान पन है इनका ये दूसरे पर थूपते हैं और कुछ नहीं है, सब कुछ इनका किया धरा है कहीं बाहर से उसका जो है असर नहीं है अगर बाहर से असर होगा चलो मानेंगे तो कितना हो सकता है बेरोजगारी जो है आर्थी के सिती जो है वो सब के लिए जिम्मेदार ये है और इनी मद्दों से ध्यान हटाने के लिए ये हिंसा करवाते हैं जो हिंदू-मुस्लिम जगड़े करवा रहे हैं और ये हिंदू-मुस्लिम जगड़े नहीं है ये देश के प्रती हिंसा है असली है तमें ये ही देश-द्रोह है जिस देश-द्रोह की बात करते हैं ये है देश-द्रोह असली ये हिंदू-मुस्लिम नह के तो सोचना चाहिए गार्मेट को अपने आपको सोधाना चाहिए कि आप कहते हैं यह दुनिया में नाम कर दिया है यह नाम कि दुनिया की जो पार्लेमेंट है उनमें यह मसला उठ रहा है फूतू हो रहे हैं कि इससे ज़्यादे और मतब दुखत हिस्तिती क्या होगी कुछ नहीं है इसके लावा अगर आपकी विदेश नितिकी या कोई वाली बात है दुनिया में होती हाँ बात मानते हैं आप कि चाइना ने जो कॉरिडोर बनाया है जो यहां से लेके तिबबस से लेके और आजात कश्मीर के हिस्से से होते हो पाकिस्तान नीचे कराची तक एकोनिमिक कोरिडोर बनाया है आप उस पर सवाल उठाते अगर हम आजात कश्मीर को अपना हिस्से में से लेके जा रहा ना चाइना उसके खिलाप आप आज उठाते तब तो लगमता कि यहां कुछ है ऐसा चीए के विशम है जो यूनाइटेड नेशन्स हुमेर राइट कमिशन है उसकी तरफ से जो रिट फाइल केगी सुप्रिम कोर्ट में यह सब क्या है यह सब दुनिया में थूतू हो रहे है तुमारे काम ऐसे है तो गवर्मेंट को इसको सोचना चाहिए इसको इसके बड़े व्यापक परणाम पढ़ेंगे देशमर बड़े व्यापक परणाम पढ़ेंगे गवर्मेंट को इसको सोचना चीए सुधारना चीए ताकि न केवल राष्टे स्तर पर अंतराष्टे स्तर पर भी हमारी छवी सुधरे खर चाहिए पर अंतराष्टे स्तर पर अंतर पर व्यापक पर tuँ न पर च सोिआ के र solamenteङए व्यान चाहिए, व्यालाए ¿ झार चाहिए? झांस, आर चीए ลंदार भी हमार फ्या और व्याव के था है,ल्या अंतराब में